देश विदेश में बैठे सभी दर्शकों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं हूं Mohit Kamal Shrimali और आप सभी का स्वागत करता हूं इस चैनल पर और आज के इस विशेष एपिसोड में। आज इस एपिसोड में मैं आपको साधारण तौर पर एक चीज बताने वाला हूं, एक नहीं बल्कि तीन है। सबसे पहले इस शरद पूर्णिमा पर ग्रहण का साया है, तो इसका अर्थ क्या हुआ। दूसरा, आप जो छत पे या फिर चांदनी रात में खीर रखते हैं वो कब रख पाएंगे। और एक ऐसी गलती है जो अक्सर लोग करते हैं, वो गलती आपको इस समय में करने से बचना है। तो वो क्या गलती है वो भी इस एपिसोड के अंत में बताऊंगा। शरद पूर्णिमा जैसे कि आप जानते हैं कि 28 अक्टूबर को होगी, शनिवार का दिन है और इस बार शरद पूर्णिमा पर चंद्र ग्रहण का भी साया है। शरद पूर्णिमा की देर रात एक बज के छह बजे से चंद्र ग्रहण लगेगा, जो मध्य रात्रि दो बजकर के बाईस मिनट तक रहेगा। चंद्र ग्रहण का सूतक काल जो है वो 9 घंटे पहले शुरू होता है। ये चंद्र ग्रहण के इतने एपिसोड आपको बताया हूं, बार-बार एक ही चीज बताया हूं कि 9 घंटे पहले सूतक लग जाता है। तो ऐसे में इस बात का तो खास ख्याल रखना है। ऐसे में आप शरद पूर्णिमा के अवसर पर खुले आसमान के नीचे खीर कब रखेंगे, रखेंगे भी या नहीं रखेंगे? सूतक काल को अशुभ माना जाता है, तो इस वजह से उसमें शुभ कार्य, भोजन बनाना, खाना खाना, ये समेत काम सभी वर्जित हैं। अब शरद पूर्णिमा की खीर कब बनाएंगे, उसे चंद्रमा की रोशनी में कब रखेंगे, यही सब चीजें आपको बता रहा हूं। ध्यान से सुनिएगा क्योंकि आपका फायदा छुपा है इसमें। जैसे कि हम जानते हैं शरद पूर्णिमा 28 अक्टूबर शनिवार के दिन सुबह के समय चार बज के अठारह मिनट से आरंभ होगी। अब चंद्र ग्रहण जो है उसका प्रभाव भारत पर 28 अक्टूबर 2023 की रात को ग्यारह बज के बत्तीस मिनट से शुरू होगा, पर सूतक सुबह या ये कहूं दोपहर में चार बज के पांच मिनट से शुरू होगा। चंद्र ग्रहण का स्पर्श जो है वो 29 अक्टूबर को सुबह के समय एक बज के पांच मिनट पर होगा और मोक्ष 29 अक्टूबर को सुबह के समय दो बज के तेईस मिनट पर होगा। पंचांग अगर आप देखते हैं या जानते हैं या पंचांग के अनुसार अगर हम बात करें तो ये ग्रहण जो है वो लगभग 1 घंटे और 18 मिनट का है। इस ग्रहण के दौरान भारत में सूतक लगेगा और ये किस समय लगेगा ये भी आपको बताया हूं कि दोपहर के चार बज के पांच मिनट से। आप कहीं पे मार्क कर लीजिएगा इस चीज को कि इस चीज को कहीं भी किसी भी तरीके से आप भूल ना जाएं। यदि आप भी हमारी तरह शरद पूर्णिमा पर खीर बना करके रात में खुले आसमान के नीचे रखेंगे तो ये खीर दूषित हो जाएगी और दूषित खीर आपके स्वास्थ्य के लिए हानिकारक बन जाएगी।
तो चंद्र ग्रहण का सूतक काल आरंभ होने से पहले आप दूध लेकर के आ जाएं, उसे गर्म करके उसमें तुलसी दल और कुश डाल करके रख दीजिए। मध्य रात्रि चंद्र ग्रहण के मोक्ष के बाद में आपको खीर बनानी है और खुले आसमान के नीचे छलनी से ढक करके आपको रखनी है ताकि उसमें चंद्रमा की रोशनी पड़े और बाद में उस खीर को आप और आपका परिवार ग्रहण कर सकें। अब बात आती है खीर बनाने का महत्व क्या है। तो धार्मिक मान्यताओं के अनुसार यह बार-बार बताया जाता है कि शरद पूर्णिमा की रात चंद्रमा की 16 कलाओं से पूर्ण होकर के अलौकित होती है और इस वजह से उसकी जो किरणें हैं, चांदनी रात जो है उसकी किरणें जो है वो अमृत के समान औषधीय गुण होते हैं। जब हम शरद पूर्णिमा की रात खीर को खुले आसमान के नीचे रखेंगे तो उसमें चंद्रमा की किरणें पड़ेंगी, जिससे वो खीर औषधीय गुण वाली बन जाएंगी। अब खीर की सामग्री जो है दूध, चावल, चीनी, ये तीनों ही चंद्रमा से जुड़ी वस्तुएं हैं। उसके सेवन से स्वास्थ्य का लाभ तो मिलता ही मिलता है और कुंडली का चंद्र दोष भी खत्म होता है। तो ऐसे में यहां शरद पूर्णिमा के दिन विशेष राजयोग भी बनेगा। चंद्रमा और गुरु मेष राशि में होंगे तो इससे गजकेसरी योग बनेगा। तुला राशि में स्थित सूर्य और मंगल और साथ ही साथ बुध की शुभ दृष्टि भी इन पर रहेगी। ग्रहण के आरंभ होते ही समय सिद्ध योग भी आपको बनेगा और शनि भी अपने मूल त्रिकोण राशि में बैठ करके शश नामक पंच महापुरुष योग बनाएंगे। सूर्य और बुध भी तुला राशि में बैठ करके बुधादित्य नामक राजयोग बनाएंगे। शुभता पांचों प्रकार से आपके पास है। अब बात यह है कि आप इस शुभता का फायदा उठाएंगे या नहीं उठाएंगे। गलती जो मैं आपको बता रहा था वो ये है कि भूल से भी ना ही आप खीर ग्रहण से पहले यानी कि सूतक काल में बनाएंगे, ऐसा नहीं कर सकते। और अगर बना रहे हैं ग्रहण के बाद में तो आप उसको चांद के नीचे छलनी के साथ में ढक के रख सकेंगे। अगर ऐसा नहीं करेंगे तो ऐसा खीर खाने से जो ग्रहण काल में बनाई हो या फिर सूतक में बनाई हो और ग्रहण की रोशनी जिस पर पड़े, तो ऐसे में एक बात का ध्यान रखें, उस खीर को खाना जहर से कम नहीं होगा। हेल्थ प्रॉब्लम्स, मानसिक तनाव बढ़ाएगा। ये सभी जानकारी देने का इतना उद्देश्य है कि शरद पूर्णिमा जब हम मनाएंगे, यानी कि माता लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त करना चाहते हैं, अपने जीवन में बहुत चीजें बेहतर करना चाहते हैं, बेहतर बदलाव की तरफ आगे बढ़ना चाहते हैं, तो ऐसे में अज्ञानतावश हमारे हाथों से कोई गलती ना हो, उसी वजह से ये एपिसोड आपके सामने दिया हूं। हमेशा की तरह प्रार्थना यही रहेगी कि आपका और हमारा परिवार सदैव सुखी रहे, संपन्न रहे और सुरक्षित रहे। घर में बड़े बुजुर्गों का साथ और आशीर्वाद हमेशा हमारे साथ में बना रहे। जय श्री राम एवं जय हिंद।